नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel BAZAR KE PANDIT पे। तो दोस्तों बात करेंगे अडानी ग्रुप से रिलेटेड और अडानी के STOCKS देखिए, आपको पता है बुल रन चल रहा है, लेकिन अडानी के स्टॉक लिटिल बिट प्रेशर में आ सकते हैं क्योंकि ये अपडेट बहुत ही इंपॉर्टेंट है और कल आपको इसका इंपैक्ट भी देखने को मिला था जब कल अडानी के स्टॉक काफी तेजी से गिरे थे। आज तो देखिएगा फेड की अपडेट का इंपैक्ट था, तो इसलिए पूरे मार्केट में ही तेजी देखने को मिली। तो ऐसे में अडानी ग्रुप के देखिएगा सामने एक बहुत बड़ी अपडेट आ रही है, बहुत बड़ी चुनौती आ रही है जो कि आपको पता होनी चाहिए, क्योंकि ये जो पूरा मामला है वो है 1.9 अरब डॉलर का। आप देख सकते हो यहाँ पे 1.9 अरब डॉलर का मामला है और अगर आप देखेंगे इसका पेमेंट जल्द से जल्द करना पड़ेगा। चाहे देखिएगा आपको पता भी होगा कि इसी, अ, कर्ज को लेकर, यानी कि अडानी का जो नाम सबसे ज्यादा इस पर्टिकुलर ईयर में आपको देखने को मिला है वो जस्ट और जस्ट देखिएगा डेप्ट को लेकर देखने को मिला है। तो जब जब उनके पास एक कोई बड़ी किस्त या फिर बड़ा देखेगा मैच्योर बॉन्ड आता है जो उन्होंने कई साल पहले लिया होगा, तो उस पर काफी ज्यादा देखिएगा उनके स्टॉक रिएक्ट करते हुए देखने को मिलते हैं। तो अगले साल अगर आप देखेंगे स्टार्टिंग में ही अगले साल बॉन्ड धारकों को करना होगा 1.9 अरब डॉलर का भुगतान। तो आप समझ सकते हैं ये कोई छोटा अमाउंट नहीं है, ये एक बड़ा अमाउंट है। और अगर आप देखेंगे ये मैच्योर होने वाला है, ये बॉन्ड जो है ये मैच्योर होने वाला है। ऐसे ग्रुप में इन बॉन्डों के भुगतान की रणनीति बनाने में जुट गया है। अगर आप देखेंगे इन पर्टिकुलर बॉन्ड को कैसे सेट ऑफ करना है, कैसे इनको पूरी तरीके से पे आउट करना है, इसमें लगातार अडानी ग्रुप देखेगा लगा हुआ है। अब तक की जानकारी के मुताबिक अडानी ग्रुप कुछ पेमेंट्स का भुगतान कैश में करेगा, बाकी रकम को रीफाइनेंस कराएगा। तो आपको पता है, यानी कि दो बड़ी अपडेट यहां से निकल के आ रही हैं कि जो कैश अमाउंट होगा, जो कैश रिजर्व आपको देखने को मिल रहा है अडानी ग्रुप में, वो इस पेमेंट में जा सकते हैं। सेकंड, इनको एक फिर से फंडिंग करनी पड़ेगी, रीफाइनेंस करना पड़ेगा खुद को, जो कि बड़ा देखेगा एक चैलेंजिंग टास्क होगा कि वो इतना अमाउंट कैसे रीफाइनेंस करेंगे और फिर इस पर्टिकुलर बॉन्ड को पे करेंगे।
तो आप देख सकते हैं कि जब जब ऐसी पेमेंट या फिर ऐसे बॉन्ड पूरी तरीके से क्या होते हैं, मैच्योर होते हैं और अडानी ग्रुप का नाम होता है पेमेंट में, तो आपको पता है ये बहुत ही बड़ा मुद्दा होता है STOCK MARKET के लिए। रीफाइनेंस के विकल्प में नए बॉन्ड जारी करना भी शामिल है। फिर अगर आप देखेंगे जो भी इनके प्लेयर्स हैं, बैंक्स हैं, एनबीएफसीज हैं, उनसे भी देखिएगा ये बात करेंगे। फिर अगर आप देखेंगे कितना अमाउंट ये दे पाएंगे, 75 करोड़ डॉलर जुटा रही है। इसका इस्तेमाल 2019 में बेचे गए अगले साल सितंबर में मैच्योर होने वाले अडानी ग्रीन की होल्डिंग कंपनी के बॉन्ड भुगतान में किया जाएगा। तो आपको पता है कि कई ऐसे भी back to back back to back mature bonds होंगे जो अडानी को जल्दी 3 महीने में ही पे करने हैं। और आपको पता है इस साल को ख़त्म होने में जस्ट देखिएगा 16-17 दिन बचे हुए हैं। तो आपको भी पता है कि इतना मार्केट जब देखिएगा अच्छी तरीके से बिहेव कर रहा है, अडानी पे भी काफ़ी अच्छे आपने रिटर्न देखे हैं, तीस परसेंट से साठ परसेंट तक के रिटर्न अडानी ग्रुप के STOCKS ने बना के दिए हैं। तो ऐसे में ये बहुत ही इंटरेस्टिंग होगा कि ये रीफाइनेंस के लिए पेमेंट कैसे जुटाएंगे, क्योंकि आपको पता है कि एक बड़ा यहाँ पे बॉन्ड्स के लिए जुलाई तक किस्तों में पैंसठ करोड़ डॉलर का भुगतान करने का वादा किया गया है। इसमें बत्तीस करोड़ डॉलर भुगतान पहले ही किया जा चुका है। साथ ही ग्रुप अडानी ग्रीन के साल मई में मैच्योर होने वाले 50 करोड़ के बॉन्ड की रीफाइनेंस कराने के लिए लेंडर से बातचीत शुरू कर दी है। तो आप समझ सकते हैं कि ये छोटे अमाउंट नहीं है, बड़े बड़े अमाउंट हैं जिस पे अडानी जी को वर्क करना है। और फंडिंग देखिएगा जुटाना इनके लिए सबसे बड़ा टास्क है, वो भी ऐसी फंडिंग जिसको रीफाइनेंस करना है, प्रोडक्टिव यूज नहीं है इसका, रीफाइनेंस करना है, क्योंकि आपको पता है ये कोई प्रोजेक्ट में पैसा नहीं लगेगा, ये जस्ट पैसा क्या होगा, आ, सीधा सीधा यहाँ पे आपका रीफाइनेंस हो जाएगा। और कल आपने इसका इंपैक्ट देखा भी था, जब मार्केट देखेगा थोड़ा सा प्रेशराइज हुआ था कल यस्टरडे, यानी कि 14% तक स्टॉक में डाउन देखने को मिला था। और इसके अलावा कई सारे अडानी STOCKS में भी देखिएगा गिरावट थी, कल का मैं बता रहा हूं, ये आज का नहीं है। तो आपको ये समझना चाहिए कि लाइक ये चीज बहुत ही इंपैक्टफुल है कि ये जो अभी बुल मार्केट है उसमें तो अडानी अच्छे स्टॉक पर परफॉर्म कर रहे हैं, लेकिन जैसे जैसे ये हर्डल आएंगे और बीच बीच में अपडेट्स आएंगी तो इसका इंपैक्ट अडानी ग्रुप पे पड़ने वाला है। और जब पड़ेगा तो STOCKS वहां से प्रॉफिट बुकिंग देंगे। तो इन पर्टिकुलर लेवल पे थोड़ा सा कॉशियस रहेगा। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलेगा। Thank you so much.